हेलो दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला उत्तर परदेश के मौव जिला के बारे में तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अपने दोस्तो को साथ सेर कर दीजिएगा और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो हमा मौस जीला के नाम से जाना जाता है, इस जीले का एड़ कवाटर मौस और मेश्ती थैं और मौस जीला आजमगड मंडल के अंतरगत आता है। मौझ जीला उत्तर प्रदेश का पुरुकी और का दिशाकालाता है यह जीला पहले आजमगड और गोरकपुर जीले का मत्पुर्ण हिसागवा करता था लेकिन आज के मौझुदा समय में मौझ जीला को गोरकपुर और आजमगड जीला से अलग किया जा चुका है इस जीले का गठन एक नुवमबर 1988 पी को आजमगड जीले के बटवारे के समय किया गया था मौज जीले, मौज जीला के पड़ोसी जीलों के नाम कुछ इस परकार हैं उत्तर प्रदेश का गोरकपूर जीला, देवरिया जीला, बलिया जीला, आजमगड जीला वो गाजीपूर जीला से घीरा हुआ है मौज जीला का मुख्य नदी, घागरा नदी वो तमसा नदी है तमसन अधी के किनारे पर बसाया जिला उत्तर प्रदेश की राजानी लखनव से मौज 312 किलो मीटर तथा देश की राजानी दिल्ली से 846 किलो मीटर के दूरी पर बसा हुआ है चेतरफल की बात करेते हो मौज जीला का कुल चेतरफल 713 वर किलो मिटर में फैला हुआ है और परिवारे को संखेया 3,24,600 के करीब है अबादी की बात करेते हो संदो जारे गारा जड़ गरना के अनुसार मौज जीला की कुल अबादी 22,600 के करीब है जिन में पुरूस 11,15,000 तथा मौईला 10,99,000 के करीब है जिसमें हिंदु धर्मी के अबादी 88,000 परिशत और मुस्लिम धर्मी के अबादी 23,000 परिशत है मौज जीला की अश्टलिंगा अनुपात 989 है यानी की 1000 पूरूस पर 989 मौईला रती है सिच्छा की बात करें तो मौज जीला का सराष्टादर 73,000 परिशत है यानी की अबादी के अनुशार इस जीला में 73,000 परिशत लोग पढ़े लिखे हैं जिन में पुरूस वो मौईला दोनों सामिल है इस जीला में कुछ इसकूर हुओ कॉलेज के नाम इस परकार है और विया गर इंटर कालेज पुरूवाँचल मौईला इंटर कालेज इत्तिया आदी मौईल जीला में 4 तसिल, 9 व्लोक, 1 लोक सबा, 4 विदन सबा, 166 डाग़, 11 पुलिस इस्टेशन, 1 नगर पालीका, 9 नगर पंचायत, 684 गराम पंचायत, 10 सर और 200 एकानवे गाउं में बटा हुआ है बैवसाय की बात करें तो इस जीले में कई ऐसे छोटे वो बड़े करखाने वो फैक्टरिया हैं जिसे यहां के लोग अपना जीवन यापण करते हैं वैसे इस जीले का मुख्य बैवसाय खेती है और यह जीला काफी हद तक खेती अर्थ व्यास्ता पर निर्वर करता है इत्यादी है सड़क रास्ते की बात करें तो इस जीले का बहुत छोटे वो बड़े रोड यानी की सड़क हैं जिसे यहां के लोग को यात्रा करने में कोई दिक्कत वो परसानी मौसूस नहीं होती है इस जीले के माध्यम से नेशनल हाईवे संख्या 29 गुजरती है जो आगे चल कर उत्तर प्रदेश के कई बड़े सवरों से अच्छी तोरा से मिली हुई है रेलवे लाइन रेलवे इस्टेशन की बात करें तो मौजीले के मुखे रेलवे इस्टेशन के नाम मौजउक्षन है जो नर्ध इस्टोजन के परांसी डिविजन के अंतरगत आता है माउज अक्षन रेलवे में कुल चार प्लेटफरम आठ पटर्या सामिल है और दोस्तों इमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अभी तेख हमारे चैनल परना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा बेल आइकन को दबा दीजिएगा और दोस्तों आप अपने जिला का बारे में जानना चाते हैं तो कमेंट करके जरूर दाएगा दोस्तो आप मौजने करने वाले ने इस विडियो को ज्यादा स começo कर दिजएगा यानि कि ज्यादा ज्यादा आदमी को पास इस विडियो का लिंक दे दिजएगा दोस्तो विडियो को देखने के लिए धन्यवाद